और एक बड़ी खबर बता दें, असद ओवैसी ने राहुल गांधी पर तंज कसा है। बड़ी खबर है, असदुद्दीन ओवैसी ने राहुल गांधी की जिन से तुलना की है। राहुल गांधी ने, उनका एक स्टेटमेंट था कि मैंने राहुल को मार दिया है, उनका स्टेटमेंट था, और राहुल गांधी के उसी बयान का ओवैसी ने मजाक उड़ाया और कहा है कि वो जिन है। क्या एक बार सुना दीजिए क्या कहा है। असद ओवैसी ने राहुल गांधी का मजाक उड़ाया और उन पर तंज कसा है बेसिकली, सुना दीजिए एक बार।
अब ये कांग्रेस के हैं, पचास साल के हो गए, अब बोल रहे मेरे को सर्दी से डर नहीं लगता। पचास साल में कोई बोलता मैं सर्दी को मार दिया, हाँ बेचारा जो गरीब रोड पे सोता है वो क्या बोलेगा, क्या है इन्हें, है वो क्या गया इसको, मैं तो मैंने सर्दी को मार दिया। अब क्या बोलेंगे, बोल सकते हो उन्होंने। फिर वो ना सिर्फ वो
क्या आप स्टैंड अप इंडिया योजना के तहत एक करोड़ का लोन लेकर अपना खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं? तो ffreedom app को डाउनलोड करें और इसकी पूरी जानकारी अभी प्राप्त करें।
बोले बल्कि वो भी बोल दिए पचास साल की उम्र में, बावन के है उन्होंने। अपन हैदराबाद में क्या बोलते, अरे उन्हें बावन का है कते, बावन का है कते। और उन्होंने कते क्या बोले, अपना नाम लेके बोले मैं उसको मार दिया, अपना नाम लेके बोल रहे मैं उसको क्या बोले, मैं उसको मार दिया, मैं वो है ही नहीं। फिर तू क्या है, फिर जिन है।
राहुल गांधी आपके दिमाग में है, मैंने मार दिया उसको, वो है ही नहीं, मेरे माइंड में है ही नहीं, गया वो। जिस व्यक्ति को आप देख रहे हो वो राहुल गांधी नहीं है, वो आपको दिख रहा है। बात नहीं समझे आप, हिंदू धर्म को पढ़ो थोड़ा।
चलिए, राहुल गांधी की टी शर्ट पर ओवैसी का तंज, डिबेट में वापस लौटेंगे। त्रिपाठी जी बता दीजिए क्या है, क्या मंशा क्या है? मंडल कमंडल बता दिया आप, जगदानंद जी ने मंडल कमंडल को लड़ाने की कोशिश है, बता दिया कि कमंडल के आगे मंडल झुकेगा नहीं, वो माफी वाफी नहीं मांगेंगे और छोड़ दीजिए इस्तीफा उफा।
नहीं मैं
तो
नहीं अमन जी, मैं तो पहले बधाई दूंगा आपको कि आपने ये जो पूरा हिडन एजेंडा था ना उसका खुलासा कर दिया।
नहीं, मैंने नहीं किया, जगदानंद ने किया है, उन्हीं के प्रदेश अध्यक्ष ने किया है।
ये नहीं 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 जगदानंद नहीं नहीं देखिए, जगदानंद जी ने आज ये बयान दिया और आपने इसका विश्लेषण करके आज ये देश की जनता को जो बताया ना, मैं इसके लिए आपका साधुवाद करूंगा, आपको बहुत धन्यवाद, आभार व्यक्त करूंगा कि ये जो पूरी साजिश थी, षड्यंत्र था, और हम इसको कल ही कह रहे थे, बार बार कह रहे थे कि ये किसी अनपढ़ व्यक्ति ने, किसी अज्ञानी व्यक्ति ने बयान दिया होता तो हम कहते कि रामचरितमानस पढ़ी नहीं है, व्याख्या सुनी नहीं है उसने, इसलिए ऐसा कह दिया होगा। ये शिक्षा मंत्री हैं, कॉलेज के प्रोफेसर हैं, नालंदा यूनिवर्सिटी में जाकर बोल रहे हैं, सोच समझकर बोल रहे हैं, पूरी रणनीति के साथ बोल रहे हैं, और इसके पीछे की रणनीति क्या है वो खुलासा जगदानंद जी ने कर दिया। और मैं इसीलिए आभार व्यक्त कर रहा हूं कि आपने इस पूरी रणनीति को आज देश के सामने देश नहीं झुकने देंगे, मैं बता दिया।
क्या खुला?
देखिए, एक रणनीति इनकी यही है कि कैसे हिंदुओं को बांटो, कैसे जाति आधारित जो इनकी राजनीति है जिसके आधार पर इनका दल चलता है, कैसे जाति के इस जहर से पूरी तरह से बिहार को ग्रसित रखो।
क्या रणनीति?
यही तो किया है लंबे समय तक आरजेडी ने, जेडीयू ने लगातार जातीय जहर बो करके बिहार को पिछड़ा रखा है। हम लगातार प्रयास कर रहे हैं, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, लेकिन ये बार बार डिरेल करने का प्रयास करते हैं, लेकिन ये सफल नहीं होंगे।
ठीक है,
ये कितना भी प्रयास करें आध्यात्मिक हमारी विरासत को गाली देने के लिए, ये कितना भी प्रयास करें, ये कमंडल को गाली क्यों देना चाहते हैं? ये कमंडल हमारी आध्यात्मिक सांस्कृतिक विरासत का प्रतीक होता है, ये ऋषि परंपरा का प्रतीक है। ये जानबूझ करके उसको गाली देते हैं, इससे दो, दो इनके हित सिद्ध होते हैं। एक तुष्टिकरण सिद्ध होता है और दूसरा कैसे जाति व्यवस्था में हिंदुओं को तोड़ करके कमजोर कर दें।
अच्छा, एक तीर से एक तीर से दो निशाने।
लेकिन
एक तो कमंडल से प्रॉब्लम, कमंडल मतलब ऋषि परंपरा, हिंदू।